ओम शांति। आज का हमारा विषय है प्रत्यक्षता के श्रेष्ठ समय को समीप लाओ। दुनिया में अनेक होलीएस्ट आत्माएं हुई हैं, आप सब भी होलीएस्ट हो, लेकिन आप प्रकृति पति बन प्रकृति को भी स्तो प्रधान बना देते हो। आपकी पवित्रता की शक्ति विश्व की सर्व जड़ और चेतन सब वस्तुओं को, व्यक्तियों को पावन बना देती है। इसलिए शरीर भी पवित्र मिलता है, आत्मा भी पवित्र, शरीर भी पवित्र, प्रकृति के साधन भी पवित्र मिलते हैं। इसलिए आप होलीएस्ट आत्मा हो। होलीएस्ट के साथ साथ हाईएस्ट भी हो। ऊंचे से ऊंचे बाप को पहचान करके ऊंचे से ऊंची आत्मा बन गए हो। आपकी साधारण दृष्टि, वृत्ति, स्मृति, कृति अब श्रेष्ठ वृत्ति, दृष्टि, स्मृति और कृति में बदल गई है। किसी को भी मिलते हो तो कल्याण की भावना से, प्रभु परिवार के भाव से, आत्मिक दृष्टि से, ऊंचे भाव से मिलते हो तो हाईएस्ट हो गए ना, और लकीएस्ट भी हो। आपका लक किसी साधारण ज्योतिषी ने नहीं बताया है, स्वयं भाग्य निर्माता पिता परमात्मा ने आपके भाग्य की लकीर खींची है और वो भी तकदीर की लकीर 21 जन्मों के लिए खींची है। 21 जन्मों के लिए न दुख आ सकता है, न अशांति आ सकती है। और रिचेस्ट भी हो। ब्राह्मणों के बाप की याद में हर कदम में पदम है। तो सोचो सारा दिन में कितने कदम होते हैं। मैं ब्राह्मण आत्मा क्या क्या हूँ, इसको याद करना ही भाग्य है। बाप दादा कहते हैं अब प्रत्यक्षता के श्रेष्ठ समय को समीप लाओ। ये विश्व की आत्माओं की पुकार है। बाप दादा अमृत वेले जब चक्र लगाने जाते हैं तो आत्माओं की स्थिति देख देख, उनकी आवाजें सुन सुन बहुत रहम आता है। मौजबी भी हैं, लेकिन मुझे हुए भी हैं। तो हे दाता के बच्चे, मास्टर दाता, विश्व के सामने तीव्र गति से अपनी मास्टर दाता के स्टेज को कब प्रत्यक्ष करोगे? हे विश्व परिवर्तन की निमित्त आत्माओं, अब विश्व की आत्माओं पर रहम करो। बनना तो आपको ही है, ये तो निश्चित है, फिर बनने में देरी क्यों? फिर बाबा ने कहा कि आप सब ब्राह्मण बच्चे इस विश्व की दुख अशांति को हरने वाले लाइट हाउस हो और माइट हाउस भी हो। तो आप बच्चों को अपने कर्तव्य की याद रहती है? कहीं ऐसा तो नहीं है कि समय, परिस्थिति और साधनों के वश होकर के अपने इस श्रेष्ठ कर्तव्य को भूल जाते हो। बाबा ने कहा अभी मैं मैं को खत्म करके जीवन मुक्त स्थिति का अनुभव बढ़ाओ। सतयुग वाली जीवन मुक्त स्थिति नहीं, लेकिन संगम युग की जीवन मुक्त स्टेज। कोई भी विघ्न, परिस्थिति, साधन, मैंपन, मेरापन आपको अपने प्रभाव में ना लेकर के आए। फिर ये मत कहना कि हम तो प्रभाव में नहीं आना चाहते थे, लेकिन विघ्न ही ऐसा आ गया, बात ही इतनी बड़ी हो गई। अगर बात छोटी होती तो चला लेते, लेकिन बात इतनी बड़ी थी, पेपर इतना बड़ा था, विघ्न इतना बड़ा था, समस्या इतनी बड़ी थी। बाबा ने कहा परिस्थितियां भी आएंगी, विघ्न भी आएंगे और साधनों के आकर्षण भी सामना करेंगे। बाप दादा पहले से बता देते हैं, शेर भी आएगा, बिल्ली भी आएगी और साधन भी बढ़ेंगे, लेकिन ये बढ़ते हुए साधन आपके ऊपर असर ना डालें, आपको सावधान रहना है।
फिर बाबा ने कहा कि ये मत कहना कि हमको मरना पड़ेगा, चाहे मरो चाहे जियो, लेकिन बनना ही है। और ये मरना मीठा मरना है, इसमें दुख नहीं है। ये मरना विश्व कल्याण के लिए मरना है, इसलिए इसमें मौज है, इसमें सुख है। तो कोई भी बहाना मत बनाना कि ये हो गया कि वो हो गया। अब ना तो कमजोरी की बाजी, न बहानेबाजी, न गिरती कला की बाजी, सिर्फ एक ही बाजी और वो है उड़ती कला की बाजी। ये सुनकर के आप सबके चेहरे हर्षित हो गए हैं। बाबा ने कहा कि किसी दूसरे को मत देखना, केवल शिव बाप को और ब्रह्मा माँ को देखना। अगर कोई बाप दादा के दिए कार्य को न करे, करेंगे तो सभी, लेकिन फिर भी मान लीजिए कोई आत्मा न करे तो उसके प्रति रहम दिल बनना, कमजोर आत्मा को शुभ भावना का बल देना, उसकी कमजोरी को मत देखना। ऐसी आत्माओं को हिम्मत का हाथ दे करके ऊंचा चढ़ाना, हिम्मत का हाथ स्वयं के प्रति और सर्व के प्रति सदा बढ़ाते रहना। ये हिम्मत का हाथ बहुत शक्तिशाली है। इसलिए बाप दादा भी कहते हैं, हिम्मत का एक कदम बढ़ाओ तो बाप दादा हजार कदम से मदद करेंगे। निस्वार्थ सेवा में सदा पहले मैं, स्वार्थ की सेवा नहीं। जो निस्वार्थ सेवा में पहले मैं करता है वो ब्रह्मा बाप समान है। ब्रह्मा बाप से प्यार है तभी तो ब्रह्मा कुमार कुमारी कहलाते हो ना। जब चैलेंज करते हो कि सेकंड में जीवन मुक्ति, तो पहले खुद को सेकंड में बंधन मुक्त करने पर अटेंशन दो। अब प्रत्यक्षता के श्रेष्ठ समय को समीप लाओ। जितना आप संपूर्णता के समीप जाएंगे उतना ये श्रेष्ठ समय ऑटोमेटिक समीप आएगा। आप मालिक हो, राजा हो, स्वराज्य अधिकारी हो, तो राजा हमेशा ऑर्डर करता है, ये करना है और ये नहीं करना है। तो हे आत्मा राजा, अपने मन मंत्री को ऑर्डर करो कि सेकंड में अशरीरी हो जाओ।
सेकंड में विदेही बन जाओ, सेकंड में परम धाम घर पहुंच जाओ। देखो मन ने ऑर्डर माना कि नहीं माना। फिर बाबा ने कहा कि प्लान को प्रैक्टिकल में लाने की हिम्मत आपकी और मदद बाप की और संपूर्ण ब्राह्मण परिवार की। केवल निमित्त बनना है बस, और कोई ज्यादा मेहनत नहीं करनी है। मैं परमात्म कार्य के निमित्त हूँ बाबा, मैं इंस्ट्रूमेंट तैयार हूँ, आप जैसे चलाना चाहो वैसे चला लो। ये निमित्त भाव आपके चेहरे पर निर्माण और निर्माण के भाव प्रत्यक्ष करेगा। माइक आप बन जाओ, माइट बाप देंगे, बाप की याद में निमित्त बन हाजिर हो जाओ बस। फिर केवल बोल से सेवा नहीं करेंगे, लेकिन आपकी सूरत स्वतः निमित्त बन सेवा करेगी। आपकी आंतरिक खुशी चेहरे से झलकती रहेगी। इसी को कहते हैं अलौकिकता। लौकिक भाव तो अब खत्म हो गया। मैं आत्मा हूँ, ये भाव है अलौकिकता। मैं फलाना हूँ, ये भाव है लौकिकता। तो अब सदा अलौकिक भाव में रहना है। बाबा बच्चों के हर एक्ट को देखते हैं। ये मत सोचना कि बाप को पता नहीं पड़ता है। मेहनत करने वालों को महबूब की मोहब्बत प्राप्त होती है। बाबा ने कहा, कई बच्चे भाग्य प्राप्त होते हुए भी उसको बढ़ाते नहीं है, जितना है उतना ही रखते हैं। लेकिन कई बच्चे जितना भाग्य मिलता है उसको मल्टीपल कर लेते हैं, बढ़ाते रहते हैं। ऐसे बच्चों को देख करके बाप को खुशी होती है। जैसे भाग भाग करके मधुबन में पहुंच गए हो, ऐसे ही पुरुषार्थ में भी उड़ती कला द्वारा तीव्र गति से बाप के समान बनना, अर्थात बाप के समीप पहुंचना।
बच्चों का स्नेह बच्चों के पहुंचने से पहले ही बाप दादा के समीप पहुंच जाता है। कोई बच्चा चाहे समीप है, चाहे स्थूल रीति से दूर है, लेकिन हर बच्चा हर समय बाप के दिल तख्त नशीन है। मधुबन निवासी अर्थात मधुरता द्वारा बाप की प्रत्यक्षता का, बाप की समीपता का साक्षात्कार कराने वाले। संकल्प में भी मधुरता, बोल में भी मधुरता और कर्म में भी मधुरता, इसको कहते हैं बाप की समीपता। इसलिए बाप दादा प्रतिदिन कहते हैं मीठे मीठे प्यारे प्यारे बच्चे, और बच्चे भी रिस्पॉन्ड में कहते हैं मीठे मीठे बाबा। ये मधुरता के हर रोज के बोल मधुर बना देते हैं। मधुरता ही महानता है। अगर जीवन में मधुरता ना हो तो महानता भी इतनी अनुभव नहीं होती है। पांडव अर्थात सदा विजयी, लेकिन विजयी वही पांडव हैं जो सदा बाप के साथ रहते हैं। बाबा ने पूछा, कभी माया का हाथ तो नहीं पकड़ लेते हो? या तो रहेगा बाप या रहेगी माया। शिव शक्तियां भी सदा विजयी हैं, लेकिन शिव के साथ कंबाइंड तभी शिव शक्तियां विजयी हैं। शिव शक्तियों का झंडा हमेशा ऊंचा रहता है। ये झंडा विजय का प्रतीक है। तो शक्तियां सदा विजयी हैं। शिव शक्ति पांडव सेना अभी प्रत्यक्ष हो जाए। बाप दादा ये फ्लैग सेरेमनी देखना चाहते हैं, लेकिन ये सेरेमनी तब होगी जब पहले आपके दिल में संपन्नता का और संपूर्णता का झंडा लहराएगा। जैसे आप बच्चे गीत गाते हो ना, शिव शक्तियां आ गई, ऐसे ही अब सारा विश्व गीत गाए कि बाप के साथ, शिव के साथ शिव शक्तियां और पांडव प्रत्यक्ष हो गए हैं। जैसे शिव जयंती पे शिव अवतरण का झंडा लहराते हो ना, तो ऐसे ही विश्व की आत्माएं देखें कि शिव शक्तियां और पांडव अवतरित हो गए हैं। अब बाप की एक ही शुभ भावना है कि चारों तरफ ये आवाज गूंजे, आ गए, आ गए, आ गए। ओम शांति।